नमस्कार friends, right with Prem YouTube channel में आपका स्वागत। फ्रेंड्स, आप दो समस्याओं की बात करेंगे। फोटोशॉप में फोटो सेव नहीं हो रहा है या फिर आपका फोटोशॉप ओपन नहीं हो रहा है, यानी कि आपके फोटोशॉप में कुछ एरर आ गया है। और फाइल फॉर्मेट, फोटोशॉप के जो फाइल फॉर्मेट होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर P S D, J P G, P N G, G I F, B M P, R A W यानी रॉ, तो ये सारी फाइल हैं, इनके फाइल फॉर्मेट क्या हैं और ये किस प्रकार से आप सेव कर सकते हैं, इन सारी चीज़ों को आज एक्सप्लेन करेंगे। और फोटोशॉप के एरर को भी आज फिक्स कर देंगे कि आपका फोटोशॉप कभी हैंग नहीं होगा। अगर आज आपका हैंग नहीं हुआ तो ये वीडियो आपके लिए देखना इसलिए ज़रूरी है कि आपका फोटोशॉप कभी भी हैंग हो सकता है, क्योंकि एक जनरल प्रॉब्लम है और ये जब नेट वगैरह हम यूज करते हैं तो इस प्रकार की प्रॉब्लम्स अंदर आती हैं। साथ ही जो फोटोशॉप यूज करते हैं उनके लिए ये वीडियो ज़रूरी है। अगर उनके प्रॉब्लम हो रही है तब भी और नहीं है तब भी, क्योंकि ये प्रॉब्लम है वो किसी के साथ कभी भी हो सकती है, जैसा कि कल मेरे साथ हुआ। तो फ्रेंड्स, इस प्रॉब्लम को आज हम सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं ट्यूटोरियल, तो चलिए चलते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपके फोटोशॉप में इस प्रकार का एक पॉपअप आएगा। जब भी आप फोटोशॉप जेपीजी में सेव करेंगे, could not save as JPG because the file is already in use was left open in Photoshop, यानी आपकी जो इमेज है वो फोटोशॉप में कहीं ना कहीं दूसरी जगह पर ओपन है, ठीक है। यानी कि उसमें कुछ अनवांटेड यानी बिन बुलाए मेहमान आ जाते हैं हमारे फोटोशॉप के अंदर, हमारे कंप्यूटर के अंदर, ऐसे वायरस जो हमारे फोटोशॉप को या किसी भी सॉफ्टवेयर को हैंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसका सॉल्यूशन जो है वो क्या है, तो चलिए हम उस सॉल्यूशन की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम फोटोशॉप को यहाँ पर नीचे रख देते हैं और हम जाएंगे यहाँ पर स्टार्ट मेनू में। स्टार्ट मेनू में जाकर यहाँ पर कंट्रोल पैनल है, कंट्रोल पैनल पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप कंट्रोल पैनल पर क्लिक करेंगे, इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको अनइंस्टॉल प्रोग्राम लिखा हुआ मिलेगा, अनइंस्टॉल ए प्रोग्राम, प्रोग्राम्स के अंदर, ठीक है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे, आपको यहाँ पर बहुत सारे प्रोग्राम्स जो है इस प्रकार से देखने को मिलेंगे। अभी मेरे यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि मैंने इसको कल सॉल्व कर दिया था। मैंने इसकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं की थी क्योंकि मुझे नहीं मालूम था कि ऐसी प्रॉब्लम्स सॉल्व होगी या नहीं, लेकिन दोस्तों ये हो गई है। तो ये प्रॉब्लम क्या थी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर हमारे ये जो आइकन आपको दिख रहा है, यहाँ पर एक आइकन था, वो आइकन किस प्रकार से था मैं आपको बताता हूँ। मेरे पास मैंने उसको सेव करके रखा है। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार का एक वायरस था कंप्यूटर के अंदर, जो सुग्रा जो रियल टाइम प्रोटेक्शन लाइफ का इस नाम का एक, इसी आइकन का एक सॉफ्टवेयर जो आया आपको दिखेगा इसी के अंदर, जो भी आपका ये पैनल है इस पैनल के अंदर। तो आपको क्या करना है, इस पर राइट क्लिक करना है, तब ये अनइंस्टॉल मांगेगा या फिर आपको कोई ना कोई मैसेज छोड़ेगा। जैसे मैं आपको बताता हूँ कि ये ऐसा मैसेज छोड़ सकता है, जैसे कि मान लीजिए उस पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है, तो जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो ये इस प्रकार का पॉपअप आएगा जहां पर लिखा हुआ होगा are you sure you want to uninstall और उस प्रोग्राम का नाम आएगा। तो आपको यहाँ पर यस पर क्लिक करना है। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे ही आप यस पर क्लिक करेंगे तब आपको इस प्रकार का पॉपअप दिखाई देगा। एक साइड रिमूव प्रोटेक्शन लिखा होगा, दूसरी साइड कैंसिल लिखा होगा। आपको रिमूव प्रोटेक्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप रिमूव प्रोटेक्शन पर क्लिक करेंगे तो ये रिमूव होना शुरू हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो जैसे ही ये रिमूव होना शुरू हो जाए, थोड़ा सा टाइम लेगा और रिमूव हो जाएगा। तो फिर यहाँ पर लिखा होगा रीस्टार्ट नाउ और दूसरी तरफ लिखा होगा रीस्टार्ट लेटर। तो आपको रीस्टार्ट लेटर यानी आप बाद में रीस्टार्ट करें या फिर आपको रीस्टार्ट नाउ यानी तुरंत जो है आपको रीस्टार्ट अपने पीसी को कर लेना है। जैसे ही आप रीस्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो आपका कंप्यूटर शटडाउन होगा रीस्टार्ट होने के लिए, आपका कंप्यूटर दोबारा शुरू होगा। और जैसे ही दोबारा शुरू होगा आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। आपको फ्रेंड्स क्या करना है, यहाँ पर आपको antivirus protection configurance file keep a save define and properties नाम के दो ऑप्शंस जो हैं दिखाई देंगे, या इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। आपको इन पर चेक मार्क करना है। ठीक है, कैसे? इस प्रकार से दोनों पर चेक मार्क करना है। इस प्रकार से चेक मार्क करने के बाद फ्रेंड्स आपको अनइंस्टॉल पर क्लिक करना है। जैसे ही आप अनइंस्टॉल पर क्लिक करेंगे यह अनइंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा और उसके बाद ये 100% तक पूरा हो जाएगा और अनइंस्टॉल हो जाएगा। तो फ्रेंड जैसे अनइंस्टॉल होगा इस प्रकार का पॉपअप आपको दिखाई देगा। आपको ओके पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करोगे तो ये ऑटोमेटिक आपके कंप्यूटर से अनइंस्टॉल हो जाएगा और उसके बाद जो है फ्रेंड्स आप अपने फोटोशॉप को ओपन कर सकते हैं। बिल्कुल आपका फोटोशॉप ओपन हो जाएगा और उसके बाद फ्रेंड्स आप अपने फोटोशॉप में जो भी चाहे वो एडिटिंग कर सकते हैं। आपके फोटो जो है बिल्कुल सेव होगी। हम यहाँ पर एक इमेज जो है वो मैं आपको बताता हूँ, ये हम ले लेते हैं। मान लीजिए ये ले लिया आप, ये अभी पीएसडी है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पूरी की पूरी पीएसडी है और यहाँ से हम इसको मूव करवा सकते हैं। ठीक है, तो इस पीएसडी फाइल को जो है हम आ, कुछ और इसमें एडिट करते हैं, उसके बाद में उसको सेव करना चाहे तो सेव कर सकते हैं। मान लीजिए मैं इसको डुप्लीकेट बना लेता हूँ और मैं इसको सेव करना चाहता हूँ, कंट्रोल एस करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन है। अगर आप जेपीजी में सेव करना चाहते हो जेपीजी में कर लीजिए। और यहाँ पर हम नाम लिख देते हैं सेव प्रॉब्लम। ठीक है, तो सेव प्रॉब्लम वन हमने लिख दिया और इसको हम डेस्कटॉप पर सेव करेंगे और सेव कर दिया हमने। ठीक है, जेपीजी ऑप्शन आ रहा है, ओके कर दिया, सेव हो गया। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स ये हमारा फाइल जो है यहाँ पर ओपन हो चुका है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको उस समस्या का समाधान बिल्कुल मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स इस छोटा सा दो ऑप्शन था जेपीजी में फाइल को किस प्रकार से हम सेव करें और फोटोशॉप के एरर का। तो फ्रेंड्स आप फोटोशॉप सीखना चाहते हैं या वीडियो एडिटिंग सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलेंगे नए ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।